अगर आप मेरे चैनल पर नए है सबस्क्राइब किजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक किजिए जिससे आपको मेरी वीडियो सबसे पहले देखने मिलेगी आज हम बहुत ही टेस्टी पनीर मसाला पास्ता बिनाने वाले हैं जिसे आप बिना जादा मेहनत के कभी भी ब नर के फ़र देखना के टोल के सबसे फेकर नगी और उसकर मिट कर देंगे और इसके पैस की उसीधा किसा लिए रोई शे AGA कैसा यहिए फिर को भार भाइस नियुकन बाले आप डेया-सके यह थोड़ाक इन्दर दालें बèse और तो उटोड़ा ओआ और तो हुद़ आपस्ता बस पास्ता को नमक और थोड़ा सा टेल डाल कर हम अच्छी से बॉयल कर लेना है और फिर बाद में हम इसके अंदर डाल देंगे फिर अच्छी से हम इसको टमयाओ सब चीजों के साथ में मिक्स कर देंगे अब हम लेंगे हैं पर पास्ता मसाला आप यहाँ पर कोई भी ब्रैंट का पास्ता मसाला यूज कर सकते है और फिर एक टेबल स्पून के करीब हम आप पर पास्ता मसालो को एड़ करकर हम पास्ता के अंदर अच्छे से मिला देंगे और लास्ट में हम इसके अंदर डालेंगे पनीर जिसको हमने चोड़े-चोड़े के उसमें कट कर लिया है अगर आप चाहे तो बड़े साइज में भी पनीर को कट कर सकते है पनीर को हम पास्ता के अंदर अच्छे से मिला देंगे और फिर टेस्ट के लिए हम इसके अंदर डालेंगे औरिगेनो चिली फ्लेक्स और फिर इन सब के बार लास्ट में बिलकुल हम एड़ करेंगे हरा धनिया आप चाहे तो हरी मेर्ची भी हाँ पर एड़ कर सकते हैं और फिर सबी चीजों को हम अच्छे से एक मिनिट तक मिक्स कर देंगे और फिर हम गैस को आफ करके इसको कवर कर देंगे और यह लीजिए हमारा बहुत ज़्यादा टेस्टी मसाला पनीर पास्ता बिलकुल यह तयार है सिंपल सी रेसिपी है जिसे आपको बनाने के लिए जादा टाइम नहीं लगेगा और बहुत ही टेस्टी है इसको ज़रूर ट्राइ करना वीडियो अच्छे लगी तो लाइक करना सब्सक्राइब करना